नौवल साड़ी शौपदा तीसरा अंग जदो शाम नू अठवजे दुकान आखरकार बंद होई तक गोकल रामचंद को लाया जेड़ा माल साम रहा सी क्यान लगा चाली यार अपा लखन सेंग देटा बेती खाना खाईए क्यों गोकल भाया एकदम अमीर कितों हो गया रामचंद ने कहा ती मुस्करान दी कोशिश कीती गोकल ने गल सुनके मूँ बढाया ती कैन लगा ओ नहीं पाई मैं का दामेर आदमी है मेरी जिन्दगी ता नर्क बनी होई है लचमी अपनी चाची दे प्रादे व्याते गई होई सी एतकी वी उही गल होई जड़ी हर वारी उस वलों के सिव्याच शामल हों ली जान समे हों दी है हर वार जदो हों दी है तो दे दिमाग ची कूड़ा पर या हों दे केन दी है मैंनू एचाईद है मैंनो उच्छाई दै साड़े कुडा नहीं है सन्वेस चीज दी लोड़ है ते मैं तैनों दसां के हर वारे से तरह हुंदा है हर वारी मैं उन्हों कहना के लचमी जदो तुए देखी कि हुरां लोकां कोल चीज है ता अपने दिल नू सड़न ना दे शांत रह जो कुछ भी तेरे कोल है उसे विच खोश रहना सिक पर इना औरतां बारे ता तुझ जान दाई है एस वार जदों आई ता मूँ फुलाया हुया से मैं तानों दसां के उन्हें शादी चीज शामल होन तो पहला एक नमी साड़ी ते बलाउस खरीदे सान ते नाल चूड़ियां भी ये दे बावजूद जदों वापस परती ता ओदा मूँ फुल लेया हुया से तो मैंनों केंदी है कि मुन्ने नू भी उसे तरां दे बूट चाही दे हन जिस तरां दे जगू दे पुत्तर दे हन तस्मिया वाड़ा वाड़े बाटा दे जुत्ते तू सोच सकता है मेरा जड़ा वड़ा पुत्तर स्कूल जान दे उन्हें भी कदे बाटा दे जुत्ते नहीं पाई वे दी परवावी नहीं करता जी असी कई है तो नंगे पेरी भी जाननों त्यार है इस नल की फर्क पेंदा है कि छोटा जा बच्चा किस तरह दे जुत्ते पहुंदा है कि इन नहीं काफी नहीं कि उन्हें चूडियां खरीद लें यां हानते नवी साड़ी ले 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 है पर नई, ये औरता तो तो नू पागल करके छड़ दिया मैं जानदां कि वह इस तरह क्यों कहरी है मैं उन्हू साफ कहा देता है कि देख लच मी मुन्ना सिर्फ तेन सालांदा है उन्हू तो हाले अपना नक भी चंगी तरह पुंजणा नहीं होंदा उन्हों नमें जुत्ते नी चाहिदे, तूँ चौनी है क्योंके जदों तूँ सारे रिष्टेदारां दे सामने, जगु दी का राली नू अपने पुत्तर दे पैरांच नमें जुत्ते पौंदे वेखिया, तां तेरा अंदर साड़ गया, येस्च मैं की कर सकता, मैं जगु मैंनू पक्का पता है कि हरेक गाकतों रुपया जदो रुपय वद लेंदा हुएगा, इही गल मैं उनू भी दसी, पर उके ते सुन दी सी, नहीं, उता एं कर दी सी, जमें मैं कुछ बोली नहीं सी रहा, उता आप भी बक बक कर दी जा रही सी, ते आखरकार, उस सदा मेरी म गोकल ने हौका परिया, फिर उने रामचंद नू पुछिया, तू आ रहे हैं? रामचंद ना करनी लगा सी, उदा सिर दर्द कार रहा सी, ते उदे अंदर जड़ी तलखी सी, मिसिस सच देवा ते मिसिस पंडारी दे, और तो बाद उदे मूँच कुडतन दा रूपता अर परेच जाकी, इकल्यां बैठके मिटी जे तेल वाले स्टोव ते बेस्वादी खाना बनाओना पैना है, स्टोव दी अगनलकंदा उतले उखड रहे पेंट दी सोच ओंदी, उने अपना मान बना लिया, हाँ, चलो चलिये उने क्या, फिर गोकल ने हरी नू पुछिया, हरी पुछिया वास्ट गारेया सी, उधी अखां बांदसान, तो अपने हाथच फडेया, गिल्ला पोचा फर्षते मारेया सी, गोकल ने हताश वे ने अपने जीब ना टक टक कीता, हरी कोल गया, तो उधे मुड़े ती हाथ मार दे क्यान लगा, हरी चल, आचलिये ते खाना खा चंदरवी जानी वाला सी, अपने सिर्द वाले उन्न दा गुलू बांदल पेट्रेया सी, हरी ने गोकल नूंती मियवास्ट पुछिया, उन्हों भी पुछ लेगे, गोकल बेच्चेन दिखाई ते उन्हें तुरंती क्या, नहीं, नहीं, क्यों? हरी ने सदावांगी उत्स उत्ता नल पुछिया, गोकल परेशान दिखाई ते ता, पर उन्हें ती मियवास्ट ज्वाब देता, उन्हें हर शाम अपने दोस्ता नल जांदै, ये थी और तो पहला जिस फेक्टरी चो काम करदा सी, उत्थों दे पुराणे दोस्ता नल, उन्हों सारे रलके शराव जो दोने अपना काम मुकाले ता, तिन्हों जणे दुकान तो बार निकले, ते लखन से इंग देता बेवल चल पे, बार बड़ी ठांड सी ते शाम दी तोंद फेलनी शुरू हो गई सी, उन्हों कंबदे हुए गलां करदे रहे, रस्ते चोनानू हरी दा चचेरा पाई सु बाश भी आ मिले, उन्हों देखन बड़ा चलाक नौजवान मुंदा सी, ते उन्हों दा हसा बड़ा पर्वां सी, उन्हेड़ी लेडीज फैंसी स्टोर्च काम करदा सी, ते उन्हों थे बहुत सारी चीज़ां वेच दा सी, परांदियां, चूडियां, लेंपशेड, बिं न मनामस्ते कीती, ते नालीय भी दसना शुरू कर्देता, कि केमें अज स्वेरे कोई गाक उसना लड़पई सी उन्हें एक दिन पहला लाल परांदी खरी दी थी उसे शामी उन्हें ए अपने वाडांच गुंद लई सी रात नूँ जदो परांदी खोली था इनू बात्रूम दी गिली कांधते राख देता एदा रंग जांदा रहा सी परांदी खराब हो गई सी वो बहुत गुसे विच सी कह रही सी के जानता हो दे बदले परांदी दिती जाई जा फिर पैसे वापस कीते जान सुबाश ने क्या दस नहीं सकता क्यों किन्ना बोली दे लड़ी वो भी एक निकी जी निकमी चीज बदले जेडी और ता अपने वालांच बन दिया हन लोकां दे दिमाग किस तरह दे हो गई है जे तुसी किसे बंदे नूवी सारी राद पाणी च पाच छड़ो तो अधा भी तैही हाल होएगा पुरांदी की चीज है हरी ने हांच हलका जया सेरह लाया तो लखन सेंग दे ताब्बे पहुंच गय तंदूर दी आगकारन अंदर निग सी ते नाली ताजा ताजा बन रही यां रोटियां दी मैक भी आ रही सी ताब्बे विच प्लास्टिक दियां कुर्सियां ते निवे स्टूलां ते बठे लोक कम रहे सन ते चादे गरम गरम गलासा नाल निग लेरे सन इलाइची वाली चादी मैक कमरे दे निग जफैली हुई सी कमरे दे कोने विच एक मेज ते दो कुर्सियां खाले सन जिदे दुजे पास एक टे लिजी चार पाई पाई सी चारे जणे तुरन तो ते जा बैठे ते जदों अराम नाल बैठ के ता लखन सिंगोना तो पुच्छन आया की खाऊगे उन लंबा पर उदास दिखाई देंदा सरदार सी उन पिछले ती साल तोटा बाचलार्या सी ते सारे अमरे सार्च मेशूर सी क्योंके थी सिर्फ शुद के ओई वरत्या जान्दा सी सान उनी सो चुरासी जहर मंदर सावदी होई अपरेशन ब्लिव स्टार दोरान उदे दो पुत्तर मारे गया सान उस्तो बाद उने अपने टाबेच पनीर मसाला बनोना बंद कारता सी उपने गाका नुँ दस्या करता सी कि ओधे चोटे पुत्तर नुए बहुत पसांद उन्दा सी नाली उत्ते मी वास्टरेवी दास्दा कि ओधा वड्डा पुत्तरेना साद्धा सी कि ओधी कोई वी खास पसांद नई सी लखन दे खब्बे परवट्टे ते वड़ा सारा मौका सी ते ओधी हाथ चु रडियां वाले सन जड़े कदे कदे कमबदे रन्दे सन रामचंद अकसर ओधे टाबे ते खाणा खांदा सी ते जदों वी उत्थे आंदा उनु लखन सिंगदी हाजरीच हलकी जी बेचैनी मैसूस होंदी उना दाल मकणी ते तंदूरी रोटीलिया उनली किया ते फिर बैठके उडिककन लगे सुबा अशाले वी परांधियां बारे ते बत्तमी जोर्तां बारे गल्लां कार रहा सी रामचंदा सिर हाले वी दुखी जान्दा सी पावे होनोंनू काफी निग मैसूस हो रहा सी फिर वी ठांड कारण वोदी हाथा जे वी सुन होई पैसन हरी जेडा के अपने हाथा नू आपस्ट माल रहा सी उना नू फूका मार रहा सी ने उस वल देख्या थे क्यान लगा रामचंद बहिया कोई गडबड है तेरा मूड खराब है नहीं यार हलकी जी सिर दर्द है रामचंद ने क्या गोकुल ने हस्ते होए क्या इस सिर दर्द कादे लिए तुंकेड़ा कोई बुड़्ी जिना नी है रामचंद मुस्कराया ते उ गलांकरन लगे गर्मा गरम ते ताजा खाना आगया ते इस नाल उसारी खोश होगे ता बेते काम करन वाला एक छोटा जा मुंडावनाल एक छोटी जी स्टील दी कॉलीज गंडे ते अचार ले आया बार शाम होडी होडी रात विच बदल गई सी ठंड ते तुन्दवी वद गईयां सन बजार दिया दुकाना एक तो वाद एक बंद हो रेयां सन शत्र सुट्टे जा रे सन दर्वाजयानू ताले लाग रे सन ते लोक करानू जाने शुरू हो गई आवा जाई दा रोडा ते रिक्षा चालक दियां हेका उचीयां हो रेयां सन ता बेदे अंदर बैठे चारे जने वी उची उची बोलन लाग पैसन ते लोड तो वद हस रहे सन उत्थे बैठे एक दुजे दे मुड्यां ते हाथ मार दे होई खुशी परे महाल जा बार बार चाप चादे का पी रहे सन ते कहाणियां दास रहे सन रामचन छेती चंगा चंगा मैसूस करन लगा हरी ने पीम सेन सेठ दी कमाल दी नकल लाई उन्हे अपनी कुर्सी पिछान उखिसकाई अपनियां कल्पित एनका मिच दी चाक्या ते पर्मीय वास्ट चाल या उनली क्या अखीर चोने नोट गिनन दा नाटक कीता अजया करदे होयो दियां खांच चंग सी ती उंगलां बड़ी तेजी नाल हरकत कार रहे यां सन इस ते सुबाशे नी तेजी नाल हस्या के कुर्सी ते डिग्गी प्यान लगा सी गोकुल ने फिर लच्मी बारे गाल करनी शुरू कीती परेस्वारियो दा टंग वक्री तरांदा सी जिवे इस तर्ती दी सब तो हसानी आरत होवे वो बड़ी बेतुकी सी गुसे चाओंदी सी ता पुराणिया लड़ाया नुवी चेते करलनी सी बिना किसे कारण लाड़ पैंदी सी ते फिर अपने आप ही समझाता भी करलनी सी वो दे चेरे ते लौन वाला पाउडर बड़ा पसांद सी वो बे लोड़े गदियां दे कवरां ते कडाई कर दी रन्दी वो दे अंदर अजीब के समझियां इच्छामां जाग दियां रन्दियां सन जदो ए गल्लां कार रहा सी तो खुल के हास रहा सी ते होण उस वेच शाम बड़ा गुसा नही सी फिर रामचांद ने स्वेर विले महाजन नल होए टाकरे बारे दसना शुरू कीता उन्हें दस्या के किमियोदे पैरां कारण अवाज ओनी शुरू होई किमे महाजनों ते गुसे चबर्या एगल दस्ते हुए रामचांद खुल के हसेया जिवे उन्हों बिलकुल ही डारनी सी लगा आखरकर सारी हसे ठटे दौरान सुबाश ने सारियां तो एवादा ले लेया कि अगले आतवार उस संगम सेन में चो दोबारा लगी फिल्म हीरो नंबर वान देखन जानगी उन्हार होर चा मंगवाई ते देर रात तक गल्लां कार दे रहे आखरकर ग्यारा मजे गोकुल उठ खड़ा हुया मैं सोचदा के मैंनू हुन जाना चाहिद है उन्हों तकता लच्वी मेरे सारे पुर्ख्यानू गालां काड़ चुकी होएगी सब जणे हस पै ते गोकुल काड़ी नाल चला गया हरी ते सुबाशने राम चांदनू अल्विदा कई ते ओवी चले गई जान्दे होएवी यो दोमें किसे गलते उची उची हास रहे सन राम चंद्वी पहला नालों कुझ शान्थ होगया सी उन्हें हरी ते सुबाशनू ठंडी तोंद वेच गुम होंदे वेख्या ते फिर अपने कमरे वालनू पैदल चलना शुरू कर देत उन्हें जदों इकल्ला रह गया ता शाम पार्दी सारी चुस्ती एकदम फेर जान्दी रही शामनू जड़ी हलकी जितोंद पैणी शुरू होई सी उन्हें रात होंदे आई बहुत गेरी तोंद च बदल गयी सडकां खाली सन रामचांद हली हली अपने कमरे वलवाद आ गया उबे चैनी मैसूस कार रहा सी उदे अंदर लुक में कोने आच लम्मे समेतों जड़ी सोच उदे फेफडे आच सुंगडी बैठी सी उदे खून च तैर रही सी उन्हों उस्ते पहला नालोवी पारी होके डिगी उन्हों अजवी अजदी बिताई बे मतलब शाम ते अपने आप ते किर ना आई तोंने मैसूस केता के दोस्ता नाल बिताई गई एक शाम दोरान उदा वतीरा बड़ा माडा ते गंदा सी पता नियों सुबाश ती पिठ ते हाथ क्यों मार रहा सी ते पता नियों हरी ते लतीफ यां ते क्यों हस रहा सी उन्हों ये सारा कुछ करन दी लोर क्यों पहरे सी उन्हें मिसिस सच देवा ते मिसिस पंडारी बारे सोचया होर भी दुखी होया उन्हों अपने आपतों वी नफरत होई ती उना तेवी। उन्हें दिन पार दियां कटना वानूं चेते कीता, सार याइक दूजे नलू अलग लग दिखाई दे रहें सन। लोग सिरफ परच्छामे मातर सन। अवाजां खाली-खाली सन। ते दूर तो अनियां सुनाई उन्हें अपने आपनों अद्दा बेशर ते अदूरा जीव मैसूस कीता। जिड़ा किसे बहुत ही माड़ी बेमतलब फिलम जफास गया हुए। रामचंद ने अचन चेती अपने आपनों किया कि बस इन नहीं काफी है। इस सारा पागलपन क्यों। आखर करे सब्दा से की निकलेगा। नहीं ये नहीं चलेगा। उन्हों अपने आपते कंट्रोल करना पाएगा। काल नू नमा देन होएगा। वो हर चीज बदल दाएगा। वो पहला वांग बेमतलब सोचांच के रहा। लम्मा नहीं प्यार रहेगा। वो कसरत करने शुरू करेगा। ताकि वो सेत मंते तंदरुस्त रही। वो किसे तो भी नहीं डरेगा। ति वो हरी ते होर लोका नाल एतवार नू फजूल फिल्मा देखन जाना बंद कर देगा। रामचंद ने अपनी रफ्तार तेज कर देती। वो कुछ चंगियां के ताबां पड़ेगा। उन्हें सुन आत्मा चे येकीन करदा हैं जा नहीं। वो काफी तेज तोर्रेया सी जिस करके आम देना नालों छेती अपने कमरेच पहुंच गया। उन्हें गलीच लगगे बल्लबदी रोश्नेच वड़ी सारी लोहेदी चाबी कड़ी ते पहली मनजल ते अपने कमरेवालनू जान दी हनेरी ते तंग पौडी चड़ गया। उन्हें पुराणी लकड़ दे दर्वाजे दा ताला खोलया। अंदर दाखल होया। हनेरे चोने बिजली दा बटन लबण दी कोशिश केती ते नू जगा देता। कमरे दी छात देया और वेच कार लटकर या बल्लब जग पया। ज इस नाल कमरा खेल उठेगा। वैसे वी चाड़ी वाट दे बल्लब दी रौश्नी जपढ़ना बड़ा मुश्किल हुन्दा है। हाँ एक वड़ा बल्लब दे सुफैदी कीता कमरा एस दे बिनाव हर रोज शीशे मुरे खड़के अंग्रेजी बुलन दा भी आसुई करिया करेगा। कटो काटो भी मेंट तक की पताया उनूं किसे देन चंगी नौकरी मिल जाए। आखरकार काल एक नवा देन चड़ेगा। इना ही सोचांचु डुबे होए रामचांदर ने अपना कुड़ता पजामा पाया। अपनियां सिलेटी जुराब्बान लाइना। ते र पुराणा शेर उत्तो पहला ही जाग पिया सी। उनूं किसे दे रेडियो तो हर मंदर साब दे स्वेर दे कीटतन दी अवाज सुनाई दे रही सी। लागले किसे मंदर्च कंटिया वाज रहें सन। एक सबजी वळा होका दे रहा सी। ते उच्छे रुपय किलो दे हिसाब पुराणाल ताजा टमाटर वेच रहा है। इको रेडी वळा ताजा नहा के आया हुएं ग्रैणिया नूं स्वेरे स्वेरे पूजा करन ले गेंदे दे फुल वेच रहा सी। हेटली मंजिल ते मकान मालक दे बच्चे आने टेलिवीजन चालू कर ले होया सी। राम चान द दी बंद कीती होई खिड़की दे विच्चों सर्दियां दी स्वेर दी कमजोर जी रोशनी चान के आ रही सी। ते बदरंग होई फर्ष ते सुनेरी तारियां बना रही सी। राम चान दने कल राद दियां गल्ला बारे सोचन दी कोशिश कीती। पर सिर्फ ओ सिर्फ ऐसे बेहुदा शबदी चेते कर सकया जिनांदा कोई मतलब नहीं सी। ओर राद दी होर कोई वी गल्चेते ना कर सकया। ओदा मन खाली हो गया। ते उपता नहीं कदों तक अपनी टिल्ली होई चार पाई ते बे तर्तीब कपड़ियां ते प्यार रहा। ते अपने पैरांद ये उंगलां विच्चों गर्द ते चमडी छेलदा रहा। उन लम्मी समेता को ते बैठा रहा। ते फिर उन्हें मैसूस कीता कि उन्हों अजवी कम ते देरी हो जाएगे। तनवाद चलदा।